आप सभी को पता होगा कि Rajiv Gandhi University में आपको एडमिशन लेने के लिए कोई भी कोर्सेज में, कोई भी प्रोग्राम पे, तो आपको एक Common Entrance Test देना होता है, तो जिसको हम बोलता है RGUCET, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पे हम ये देखेंगे कि और जानेंगे कि कैसे करके हम उस एंट्रेंस के लिए जो Form Fill-up Process है वो हम कैसे खुद से कर सकता है आराम से घर बैठे बैठे, ठीक है। तो जैसे मेरा स्क्रीन पे देख रहा है, ये जो आरजीयू का जो स्पेशली जो एंट्रेंस के लिए जो फॉर्म फिल करता है उसका ऑफिशियल होम पेज है। तो यहाँ पे पहुँचने के लिए आपको लिंक को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल के रख दूँगा। आगे आप इस वीडियो को कम्प्लीटली अच्छा से देखिए, समझिए, उसके बाद फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक पे क्लिक करेगा तो आपको यहाँ पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। या फिर आप ऐसे कर सकते हैं कि उस लिंक को आप कॉपी करके कोई भी ब्राउज़र आप यूज कर रहे हैं उसमें आप पेस्ट कर सकता है, या फिर आप गूगल या कोई भी ब्राउज़र ओपन करके वहाँ पे टाइप कर सकता है admissions.rgu.ac.in, ऐसे टाइप करके सर्च करोगे तो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे आओगे तो यहाँ राइट साइड पे आपको रजिस्ट्रेशन वगैरह करने के लिए यहाँ पे होता है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ मोबाइल नंबर डाल के कंटिन्यू पे क्लिक करके फिर ओ टी पी इंटर करके फिर ईमेल आईडी वगैरह डाल के करना होता है, जिसका ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा हुआ है। उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी डाल दूंगा। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है या अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप उसको देख के रजिस्ट्रेशन कर सकता है। और जो ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर चुका है वो हम क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे पे अगर आप देखोगे, यहाँ आप नीचे पे देखोगे तो यहाँ पे ऑलरेडी अप्लाइड करके फिर लॉगिन का ऑप्शन है, ठीक है। तो हम ऑलरेडी अप्लाइड है तो यान, यानी कि ऑलरेडी हम लोग रजिस्टर कर चुका है। पिछले वीडियो पे हमने दिखाया था कि कैसे करके Registration प्रोसेस को करना है, ठीक है। तो Registration प्रोसेस हो जाने के बाद हम यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेगा और जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेगा तो आपको यहाँ पे एक लॉगिन पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपको जो आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और पासवर्ड को इंटर करके फिर आपको सबमिट पे क्लिक करना होता है। फिर यहाँ पे फिर बहुत लोग कंफ्यूज होता है कि ईमेल आईडी और पासवर्ड बोला है तो आप जो अपना ईमेल आईडी और अपना ईमेल आईडी का पासवर्ड डालने की कोशिश करता है उसको हम नहीं बोल रहे, ठीक है। यहाँ पे वो ईमेल आईडी डालेगा जो आपका ईमेल आईडी रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपने दिया था, वो ईमेल आईडी। और रजिस्ट्रेशन करते वक्त एक हम पासवर्ड क्रिएट करता है, आप सभी को पता होगा, तो उस पासवर्ड को यहाँ पे डालना होता है, ठीक है। तो पासवर्ड भूल गया तो फॉरगॉट में जाके आप पासवर्ड को रीसेट भी कर सकते हैं, लेकिन उस पासवर्ड को डालना है। फिर हम सबमिट पे क्लिक करेगा। तो जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपका नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आएगा, ठीक है। तो जब आप रजिस्ट्रेशन करते वक्त, अभी आप रजिस्ट्रेशन करता है तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के साथ साथ आपका ये पेज जो आ जाएगा, यहाँ पे आपको ये डिपार्टमेंट है, कोर्स है, फिर अप्लाई नाउ का ऑप्शन ये वाला जो आएगा, ठीक है। तो पहले जब हम लोग रजिस्ट्रेशन आगे में करते वक्त उसमें ये फॉर्म फिलअप का पोर्टल ओपन नहीं हुआ था, उसमें बस हम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर पा रहा था। और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट के बाद यहाँ पे ये सब कुछ नहीं आता था, बस यहाँ पे लिखता था कि कॉन्ग्रेचुलेसन ऐसे यू हैव सक्सेसफुल, ऐसे कुछ यहाँ पे लिखा हुआ आता था, ठीक है। तो अभी आप रजिस्ट्रेशन भी करेगा, कंटिन्यू जाएगा तो ऐसे वो वाला नहीं आएगा, ये वाला आ जाएगा, ठीक है, ये वाला, ठीक है, यहाँ में जो भी दिखाई दे रहा है।
तो हम यहाँ पे हम सबसे फर्स्ट क्या करना है, इस पेज से हम लोग अलग अलग कोर्सेज़ के लिए हम लोग अप्लाई कर सकता है, ठीक है। सबसे फर्स्ट हम यहाँ में डिपार्टमेंट पे जाएगा, ठीक है। तो डिपार्टमेंट पे जाएगा तो यहाँ पे हम अपना डिपार्टमेंट देखेगा। मान लो कि यहाँ पे हम Arunachal institute of tribal studies का डिपार्टमेंट सिलेक्ट करेगा, फिर उसमें क्या क्या कोर्सेस है वो फिर यहाँ पे कोर्सेज में हम सिलेक्ट करेगा। कोर्सेज में आपको सर्टिफिकेट कोर्सेस है ट्राइबल लैंग्वेज के ऊपर, और master of arts in tribal studies है, और पीएचडी इन ट्राइबल स्टडीज़ है, ठीक है। तो हम यहाँ पे master masters of arts in tribal studies को हम सिलेक्ट करेगा, ठीक है। सिलेक्ट करके फिर यहाँ से हम अप्लाई नाउ करके जाएगा, फिर कंटिन्यू ये फॉर्म को फिल करेगा। उसके बाद पेमेंट कंप्लीट होने के बाद फिर यहाँ पे फर्स्ट वाला पेज पे आ जाएगा, उसको हम बाद में फिर आपको दिखाएगा कि कैसे करके होता है, ठीक है। उसके बाद फिर ये वाला को अप्लाई कर कंप्लीट करके फिर दोबारा आप दूसरा कोर्सेज पे अप्लाई करेगा बोलने से, तो फिर यही सेम प्रोसेस करके आप यहाँ से अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो आगे हम ये देख लेते हैं कि इसको हम कैसे अप्लाई करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अप्लाई नाउ का ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, ठीक है। तो जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेगा तो ये वाला पेज आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स दिखाई दे रहा है, और अगर हम स्क्रॉल अप करके देखेगा तो यहाँ पे है साइन अप हो गया, अभी पर्सनल डिटेल्स, ऐसे करके ये सब प्रोसेस जो कंप्लीट करके जाना होगा। तो सबसे फर्स्ट हमें क्या करना है, यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स को भरना है, ठीक है। तो जब आप रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपका नाम सब कुछ यहाँ पे ऑलरेडी आके रखा होगा तो वो आप देख लेना है। उसके बाद फिर आप अपना फादर्स नेम, मदर्स नेम वो सब भरेंगे और जेंडर सेलेक्ट करेगा, डेट ऑफ बर्थ, फिर आपका रिलीजन को आप सिलेक्ट कर सकता है, रिलीजन और जो भी है, और आपका ब्लड ग्रुप और आपका आधार नंबर, ठीक है। आधार कार्ड का नंबर होता है जो इलेवन या ट्वेल्व डिजिट का कुछ होता है, वो आपको डालना है। फिर आपको यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस को देना है। तो प्रेजेंट एड्रेस में आप यहाँ पे एड्रेस लाइन वन पे आप अपना विलेज या कोई भी सेक्टर में कॉलोनी में रहता है तो उसका नाम आप यहाँ पे डालेंगे। और ये एड्रेस लाइन टू ऑप्शनल है तो इसको आप छोड़ सकता है, ठीक है। इसको आप मत भरो, मतलब टाइम वेस्ट है, इसको छोड़ सकता है। मान लो कि अभी अभी मैं ईटानगर पे रहता हूँ और ईटानगर पे ढेर सारे कॉलोनीज है, तो मान लो कि मैं ईटानगर का विवेक विहार पे रहता है, तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे विवेक विहार लिखूँगा, फिर हम कंट्री सेलेक्ट करेगा, स्टेट और सिटी ईटानगर सेलेक्ट करेगा, फिर यहाँ पे हम अपना पिन कोड को डाल देगा, मतलब ईटानगर का पिन कोड, ठीक है। तो पिन कोड कोई भी जगह का पिन कोड आप गूगल पे सर्च करके आप पता कर सकता है, तो वैसे आपको करना है। और आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो आप यहाँ पे एक आपको चेक बॉक्स दिखाई देगा, वहाँ पे क्लिक करके आपको चेक मार्क दे देना है। उसके बाद फिर आपको परमानेंट एड्रेस में भी वही सेम यूज़ करना है। आपका बस्ती का नाम को बस यहाँ पे लिख सकते हैं और डिटेल्स नहीं डालने से भी हो जाएगा। बस्ती का नाम लिखो, उसके बाद कंट्री सेलेक्ट करो, फिर स्टेट, फिर सिटी और पिन कोड, ठीक है। तो ऐसे करके आप यहाँ पे करना है। उसके बाद फिर आपका जो सिग्नेचर है और पासपोर्टो है और आपका आधार कार्ड का फ्रंट एंड बैक साइड, वो सारा चीज़ आपको यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ पे आप चूज़ फाइल पे जाएगा और आप सिलेक्ट करेगा, फिर यहाँ पे अपलोड करेगा। तो साइज़ कितना होना है वो यहाँ पे मेंशन है, 150 के बी से से ज़्यादा नहीं होना है। और आपका फॉर्मेट जो क्या होना है, J P G, J P E G या पी एन जी, वो सब एलिजिबल हो, यानी कि एप्लीकेबल है। पी डी एफ में आपको नहीं डालना है क्योंकि यहाँ पे पी डी एफ का ऑप्शन नहीं है। और वही सेम चीज़ सिग्नेचर का भी वही होगा, आप प्लेन पेपर में सिग्नेचर कीजिए, उसको फ़ोटो क्लिक कीजिए, फिर वही साइज़ को मिला के हंड्रेड के बी से ज़्यादा नहीं होना है, उसको ध्यान में रख के फिर आप यहाँ पे आप अपना सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। फिर आधार कार्ड भी आप पीडीएफ में नहीं करेगा, आधार कार्ड भी फर्स्ट आप फ्रंट पेज को अच्छा से फोटो क्लिक करके रख लीजिए, फिर यहाँ चूज फाइल पे जाके वो सिलेक्ट कीजिए, फिर बैक साइड का यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, ठीक है। फिर नीचे पे तो आपका ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर वो तो ऑलरेडी पहले से होगा। उसके बाद सब डिटेल्स भरने के बाद फिर आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेगा। तो जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेगा, नेक्स्ट पे आपका बेसिक डिटेल्स आ जाएगा, ठीक है। तो आपको बेसिक डिटेल्स में क्या क्या भरना है, तो सबसे फर्स्ट तो यहाँ में आपको अपना कम्युनिटी सिलेक्ट करना है, आप कौन से कम्युनिटी से आता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक एस टी है और एक जो ए पी एस टी है, यहाँ पे आप कंफ्यूज मत हो। एस टी बोलने से अरुणाचल में सिर्फ एस टी नहीं होता है, एस टी जो इंडिया पे काफ़ी सारे जगह पे एस टी मिलता है, ठीक है। तो उन लोगों के लिए ये एस टी नॉर्मल जो एस टी है ये उन लोगों के लिए है। और अरुणाचल प्रदेश का एस टी लोग ए पी एस टी को सिलेक्ट करेगा, ठीक है। क्योंकि लास्ट टाइम भी मैंने बहुत लोगों को देखा था कि ए पी एस टी वाले लोग भी पूरा एस टी एस टी सिलेक्ट कर रहे हैं, तो उससे आ, कुछ कुछ जगह पे बाद में वेटेज वगैरह में इधर उधर हो सकता है। इसलिए आपको करना क्या है, अगर आप जनरल है तो जनरल सेलेक्ट करो, O B C, S C, S T, ठीक है। लेकिन अरुणाचल का जो लोकल लोग है वो ए पी एस टी को सिलेक्ट करेगा, ठीक है। तो ए पी एस टी को सिलेक्ट करेगा, उसके बाद आप कम्युनिटी को जैसे ही सिलेक्ट करेगा तो उसका हिसाब से सर्टिफिकेट का कुछ डिटेल्स आपको यहाँ में देना होगा। जैसे कि आपका मैंने A P S T select किया तो यहाँ पे ट्राइब को मुझे मेंशन करना है, और जो मेरा एस टी सर्टिफिकेट है उसमें जो सर्टिफिकेट नंबर है वो हम यहाँ पे डालेंगे। एस टी सर्टिफिकेट का नंबर सर्टिफिकेट का टॉप लेफ्ट साइड पे मिलेगा, और डेट ऑफ इशू यहाँ पे आपको मिलेगा, ये जो सर्टिफिकेट का सबसे लास्ट का लेफ्ट साइड कॉर्नर पे मिलेगा। और इशूइंग अथॉरिटी, इशूइंग अथॉरिटी जो सर्टिफिकेट का नीचे लास्ट में राइट साइड में आपको मिलेगा, जहाँ पे जो ऑफिसर जो सिग्नेचर वगैरह करके सील मारा हुआ है वो है, ठीक है। तो जैसे कि आपको जो सर्टिफिकेट इशू करने वाला सीओ हो सकता है, यानी कि सर्कल ऑफिसर हो सकता है, एडीसी हो सकता है, डीसी हो सकता है, ठीक है। तो ईएससी हो सकता है। तो सीओ जो इशू किया है तो आप सिंपल सीओ लिख सकते हैं या फिर सर्कल ऑफिसर लिख सकते हैं। एडीसी जो किया है तो एडीसी सिंपल लिख सकते हैं या फिर उसका एब्रीवेशन फुल फॉर्म को लिख सकते हैं, ठीक है। वो आप अपने हिसाब से कर लीजिए। उसके बाद फिर नेक्स्ट में आप एक्स सर्विसमैन कुछ आ, उसका कुछ है क्या, तो आपका पेरेंट्स कोई एक्स सर्विसमैन से बिलोंग करता है तो आपको येस करना है, नहीं तो आपको यहाँ पे नो कर देना है। और <clears throat> डिफरेंटली एबल पर्सन है तो आप येस कर दीजिए, नहीं तो यहाँ पे भी आप नो कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर कोई आपका ये पेरेंट्स जो आरजीयू के अंदर एम्प्लॉयड है तो येस करना है, नहीं तो आप नो कर सकते हैं। उसके बाद स्पोर्ट्स कोटा से आप अप्लाई कर रहे हैं क्या, ठीक है। स्पोर्ट्स कोटा बोलने से फिर यहाँ पे आ, एक स्टेट लेवल का जो आपने स्पोर्ट्स पार्टिसिपेट किया है, और एक होता है नेशनल लेवल वाला और एक इंटरनेशनल लेवल वाला, ठीक है। ऐसे कुछ आपके पास सर्टिफिकेट होता है तो आप यहाँ पे अप्लाई अंदर स्पोर्ट्स कोटा में आप सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो इसको भी आप नो करके रख सकते हैं। आप नॉर्मली ऐसे स्पोर्ट्स खेल लेता है उससे कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो अगर आपने इंटरनेशनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे कुछ खेला है और जीतता है, सर्टिफिकेट है, ऐसे कुछ होने से, तब आप येस कर लीजिए। ये बाद में आपको एक वेटेज मिलने का काम कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। उसके बाद कश्मीरी माइग्रेंट होने से येस करना है, नहीं तो नो करना है। और आपका, आप जो एनसीसी में कॉलेज टाइम पे क्या होता है कि एनसीसी, एनएसएस ऐसे बहुत सारा होता है। अगर आपने कॉलेज टाइम पे एनसीसी किया था, उसमें एनसीसी में पार्टिसिपेट किया था बोलने से आपके पास उसमें दो प्रकार का सर्टिफिकेट होना चाहिए, एक जो बी सर्टिफिकेट, एक जो सी सर्टिफिकेट। वो दोनों में से कोई एक होने से आप यहाँ पे येस कर सकते हैं। तो येस करके फिर आप यहाँ पे सर्टिफिकेट का डिटेल्स भरना है, ठीक है। अगर नहीं है तो आप नो कर दीजिए, तो नो करेगा तो कुछ भरने का ज़रूरी नहीं है। तो आप एनएसएस वॉलंटियर कुछ था क्या बोलने से, तो आप फिर से येस कर सकते हैं, ठीक है। तो येस करने के बाद फिर यहाँ पे आप वही एनएसएस का कुछ होता है, सर्टिफिकेट होता है, तो वो डिटेल्स को आप यहाँ पे भर देना है, तो वो आप अपना हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर उसको करने के बाद आप यहाँ पे फिर से सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे प्रोसीड करोगे। सेवन नेक्स्ट क्लिक करने के बाद फिर आपका नेक्स्ट यहाँ पे एजुकेशन डिटेल्स आता है, और एजुकेशन डिटेल्स में आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ये पोर्शन में बहुत लोग गलती करता है। तो सबसे फर्स्ट तो यहाँ एग्जामिनेशन, ठीक है। तो एग्जामिनेशन में आपको यहाँ पे plus two, plus three, P G वगैरह वगैरह है। तो यहाँ बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। प्लस टू जो उसके लिए है जो क्लास ट्वेल्व पास आउट होके आरजीयू के अंदर कुछ यूजी कोर्सेज वाला होता है, उसमें जो अप्लाई करने जा रहे हैं उन लोगों के लिए है, ठीक है। और जो ग्रेजुएशन किया है या फाइनल ईयर एग्जाम दिया है उन लोगों के लिए प्लस थ्री है। आपने ऑलरेडी पीजी भी कर चुका है, फिर भी आप कोई कोर्सेज में अप्लाई करने जा रहे हैं बोलने से, तब आप पीजी सिलेक्ट करेगा। आपने एमफिल भी कर चुका है, ऐसे कुछ होने से तो आप एमफिल को सिलेक्ट करेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ग्रेजुएशन किया हूँ तो मैं यहाँ पे प्लस थ्री को डालेगा, ठीक है। आप जो ग्रेजुएशन किया है या फिर फाइनल सेमेस्टर को एग्जाम दिया है, ऐसे कुछ होने से प्लस थ्री सिलेक्ट करना है। फिर आपका जो एग्जामिनेशन नेम में आपको क्या करना है, फाइनल सेमेस्टर का नाम दे देना है, जैसे कि B A six semester, B S C six semester, ऐसे करके आप डाल देना है। तो उसको डालने के बाद स्टेटस में आपको करना क्या है, आप ऑलरेडी ग्रेजुएटेड है तो आप यहाँ पे कंप्लीटेड डालेगा, और आप जो अभी फाइनल सेमेस्टर का एग्जाम दिया है, रिजल्ट नहीं निकला है वो बोलने से, तो आप अपेयरिंग को डालेगा। अगर आप कंप्लीटेड को सिलेक्ट करेगा तो आपको यहाँ नीचे में आपका ग्रेजुएशन का यानी कि फाइनल सेमेस्टर का टोटल मार्क्स, कितना मार्क्स सिक्योर किया है, परसेंटेज, वो सब डालना होगा। अगर आप यहाँ पे अपेयरिंग ऑप्शन डालता है तो वो वाला ऑप्शन नहीं आएगा। तो आपको बस यहाँ पे कर, करना क्या है, आपका यूनिवर्सिटी, कौन सा यूनिवर्सिटी से आप जो ये किया है, ग्रेजुएशन किया है, वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करना है अपना हिसाब से, ठीक है। तो इनकेस आप जो ऊपर में प्लस टू सिलेक्ट करते हैं तो आप यहाँ पे सी बी एस ई कुछ कुछ है यहाँ पे, उसके लिए वो सिलेक्ट कर सकते हैं। डी यू का डी यू और नेरिस का, आर जी यू का, और यहाँ में जिसका लिस्ट में जिसका नहीं है वो अदर पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरा आर जी यू से है तो आर जी यू सेलेक्ट करेगा। जैसे कि डी एन जी सी अरुणाचल में ऑलमोस्ट तो नाइन्टी परसेंट कॉलेजेस तो आर जी यू के अंदर ही है, तो आर जी यू सेलेक्ट होगा, ठीक है। फिर आपका रोल नंबर को डालना है यहाँ पे और आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर। रजिस्ट्रेशन नंबर पे फिर आप अपना मोबाइल नंबर डालने मत लग जाना, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं कि रजिस्ट्रेशन नंबर बोलने से ये फॉर्म भरते टाइम को जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो नंबर को डाल देते हैं, ऐसे काफ़ी लोग करता है। तो यहाँ पे आपको वो नहीं करना है। आपका जो फाइनल सेमेस्टर या फिर आपका आप अभी सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम दिया है तो आपका फिफ्थ सेमेस्टर का मार्कशीट में देखिए, वहाँ पे दोनों roll number and registration number दोनों दोनों मिल जाएगा, ठीक है। और जैसे कि क्लास नाइन में टेन के लिए एक रजिस्ट्रेशन करता है सी बी एस ई का, उसमें भी कार्ड मिलता है। इलेवन में ट्वेल्व के लिए रजिस्ट्रेशन करता है वो भी मिलता है। कॉलेज में भी एक रजिस्ट्रेशन करता है वो भी मिलता है, ठीक है, वो आप देख लीजिए। फिर कौन से ईयर को आप पास आउट होने जा रहे हैं, ग्रेजुएशन होने जा रहा है, ठीक है। तो जैसे कि मान लो कि आपने अभी सिक्स सेमेस्टर एग्जाम दिया है तो ऑब्वियसली 2023 में आपका ग्रेजुएशन होगा, तो आपको यहाँ पे 2023 डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ये है add subjects honours major subjects, ठीक है। तो यहाँ पे करना क्या है, यहाँ चौथा सा एक प्लस बटन है, ठीक है, प्लस बटन। तो आपका फाइनल सेमेस्टर में आपका कितना पेपर है, ठीक है, उसका हिसाब से आपको यहाँ पे टैप करना है, मतलब क्लिक करना है। अगर आपका चार पेपर है तो आपको चार बार क्लिक करना है, अगर आपका पाँच है तो पाँच, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे यूजुअली हम लोग का तो चार या पाँच पेपर होता है, तो यहाँ पे हम वन टू थ्री जैसे जैसे क्लिक कर रहे हैं तो वैसे वैसे नीचे में सब्जेक्ट ऐड करने का ये ऑप्शन भी आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे फोर ऐसे करके मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे ऐसे हो गया। तो यहाँ पे आप अपना सब्जेक्ट और उसका कोड, ठीक है, पेपर कोड, वो आप यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद ये जो ज़्यादा हो गया, आप जो एक्स्ट्रा से सिलेक्ट कर लिया बोलने से, तो यहाँ पे रेड कलर में, ऑरेंज कलर में आपको यहाँ पे माइनस का सिंबल है, तो माइनस पे क्लिक करेगा तो वो माइनस भी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे माइनस पे सिलेक्ट करके हम हटा भी सकते हैं और यहाँ प्लस पे करके हम ऐड भी कर सकता है, ठीक है, जितना आपका पेपर है उसके हिसाब से। उसके बाद ये सब डिटेल्स भरने के बाद नीचे में भी और भी है हाँ भरने के लिए, लेकिन इसको करने से पहले आपको यहाँ पे एक ऊपर में सेवन नेक्स्ट का ऑप्शन है, इसको एक बार आप क्लिक कर लेना है, ठीक है। ऊपर में आपका एजुकेशन डिटेल्स भर के उसके बाद आप ऊपर में जो सेवन नेक्स्ट है उसको आप क्लिक करोगे, उसका जस्ट नीचे में आपका ये जो शो होगा, यहाँ पे कुछ आपका डिटेल्स शो किया जाएगा। अगर आप एफेरिंग डाला है तो आपका यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें नहीं होगा, अगर आप कंप्लीटेड है तो आपका यहाँ पे सारा डिटेल्स आ जाएगा। और इसे स्क्रॉल अप करके फिर नीचे में आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको सबसे पहले एग्जाम सेंटर सेलेक्ट करना है, ठीक है। एग्जाम सेंटर यहाँ पे काफ़ी सारा कॉलेजेस एग्जाम सेंटर यहाँ पे दिया गया है और अरुणाचल से बाहर कहीं भी नहीं होगा, गुवाहाटी सिटी में एक होगा, तो गुवाहाटी के आसपास वाले या दूर वाले गुवाहाटी सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन का हिसाब से थोड़ा ज़्यादा कन्वीनियंस होगा। और अरुणाचल का जितना भी है वो यहाँ पे जितना भी सेंटर नाम मेंशन थे, आप अपना कन्वीनियंस का हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे देरा नातुंग गवर्नमेंट कॉलेज ईटानगर को सिलेक्ट करूँगा, तो उसको मैंने सिलेक्ट कर लिया। और करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे आपको यहाँ पे पूछा गया है, have you completed, are you going to complete your graduation from Rajiv Gandhi University. अगर आपका कॉलेज किसी भी कॉलेज से हो आप, लेकिन आपका कॉलेज जो Rajiv Gandhi University से एफिलिएटेड वाला है तो आप यहाँ पे येस करोगे, नहीं तो आप नो करोगे, ठीक है। जैसे कि मैंने ग्रेजुएशन देरा नातुंग गवर्नमेंट कॉलेज ईटानगर से किया था, तो वो Rajiv Gandhi University में एफिलिएटेड थे, तो मैंने येस कर दिया। फिर येस कर दिया तो यहाँ पे आपका कॉलेज का नाम देना है, फिर आप कौन सा कोर्सेज में ये किया था किया था वो डाल के रजिस्ट्रेशन नंबर तो सेम ही रहेगा। उसके बाद जो आप अगर अपेयरिंग ऊपर में से सिलेक्ट किया था तो आप यहाँ पे फिर भी वही सेम कौन से ईयर को आप ग्रेजुएशन होने जा रहा है एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेड ईयर्स को मतलब डालेगा। और ऑलरेडी कंप्लीटेड होने से भी वो कौन से ईयर को कंप्लीट हुआ था वो ईयर को आप यहाँ पे डालेगा, ठीक है। और आर यू एम्प्लॉयड में नो कर देना है। उसके बाद आपको सेवन नेक्स्ट पे यहाँ से जाना है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप एजुकेशन डिटेल्स भर के जो सेवन नेक्स्ट करेगा तो नेक्स्ट पे आपको यहाँ पे आपका जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो सबसे फर्स्ट तो आपको यहाँ पे अपना क्लास टेन का अपलोड करना है। ये सब डॉक्यूमेंट्स भी आपको पीडीएफ में नहीं मांगा है, बस इमेज फॉर्मेट में जेपीजी फॉर्मेट या जेपीईजी या पीएनजी जो भी फॉर्मेट है वो चलेगा, लेकिन पीडीएफ और अलग फॉर्मेट नहीं होना है। यहाँ पे मेंशन दे कौन सा फॉर्मेट होना है और कितना एमबी या कितना केबी से ज़्यादा नहीं होना है, वो सारा चीज़ यहाँ मेंशन दे, वो आप एक बार गो थ्रू मतलब चेकआउट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपका क्लास टेन का मार्कशीट चूज फाइल पे जाके चूज करना है, ट्वेल्थ का करना है और आपका जो यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन का, ठीक है, ग्रेजुएशन का मार्कशीट। अगर आप अपेयरिंग डाला है बोलने से ये वाला ऑप्शन नहीं आएगा, ग्रेजुएशन वाला नहीं आएगा, ठीक है। तो अपेयरिंग वाला मैंने कंप्लीटेड डाला है तो इसलिए यहाँ पे मैंने मुझे डालना होगा। और आपका कैटेगरी का जो कास्ट सर्टिफिकेट आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। फिर मैंने एनएसएस का सिलेक्ट किया था क्योंकि मैं एनएसएस करता था जब मैं कॉलेज में था, तो मैंने एनएसएस का भी सिलेक्ट किया था, तो यहाँ पे मुझे एनएसएस का भी डालना है। फिर यहाँ पर ये सबको सिलेक्ट करके फिर मुझे सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे प्रोसीड करना होगा, ठीक है। तो जैसे ही अब अपने डॉक्यूमेंट्स को पूरा सिलेक्ट करके सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करेगा तो नेक्स्ट इंटरफेस में कुछ आपको प्रीव्यू की तरह शो किया जाएगा। जितना आपने फॉर्म भरा है वो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे शो करेगा। उधर से आप थोड़ा स्क्रॉल अप करेगा तो सबसे लास्ट में आपको दो ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे, गो बैक एंड कंटिन्यू। आगे आप अच्छा से चेक कर लीजिए, इनकेस कहीं पे कुछ गलती हुआ है बोलने से यहाँ से आप गो बैक करके आप उस पर्टिकुलर जगह पे जाके आप करेक्शन कर सकता है। यहाँ से आप कंटिन्यू जाने के बाद आप शायद करेक्शन नहीं भी कर पाएगा, तो वो आप अच्छा से देख लीजिए। तो सब कुछ ठीक है तो आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेगा और कंटिन्यू पे क्लिक करते ही यहाँ डिक्लेरेशन का जगह आएगा और यहाँ में एक आपको चेक बॉक्स है एक्सेप्ट डिक्लेरेशन पे आपको क्लिक करके चेक मार्क देना है। फिर आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेगा आपको ये जो डायरेक्ट फर्स्ट वाला मतलब होम पेज में आपको ये रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा, जहाँ पे आपको यहाँ में स्टार्टिंग में हम यहाँ पे डिपार्टमेंट से लेकर के कोर्स लेकर के फिर हम अप्लाई नाउ पे गया था, तो वहाँ पे हम ये ट्राइबल स्टडीज़ का हमने किया था, तो वो वाला अभी क्या हो गया कि यहाँ पे अभी शो कर रहा है। अभी ये यहाँ पे स्टेटस जो क्या है इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट क्यों है? क्योंकि अभी तक पेमेंट नहीं किया है, ठीक है। तो फॉर्म का जो फ़ी है वो हमें पे करना पड़ेगा, तो उसके लिए हमें यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो मेक पेमेंट पे हम क्लिक करेगा। तो जैसे ही मेक पेमेंट पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे आपका कुछ कुछ डिटेल्स आपको दिखाई देगा और फीस भी यहाँ पे मेंशन रहेगा और यहाँ पे आपको पे नाउ का ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। और जैसे ही पे नाउ का ऑप्शन में क्लिक करेगा ये जो आपका पेमेंट का गेटवे जो आ जाएगा, तो यहाँ पे आप कोई भी तरीका से आप पे कर सकते हैं, ठीक है। तो नेट बैंकिंग है, Q R code, U P I, PhonePe और एटीएम कार्ड। आपका एटीएम कार्ड होने से कार्ड में जाके आप कर सकते हैं। तो गूगल पे से मैं करूँगा तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में गूगल पे में क्लिक करूँगा, ठीक है। तो गूगल पे पे क्लिक करते ही नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आएगा। तो मैं यहाँ पे नीचे में शो क्यू आर कोड एप्लीकेशन में ऐप में हम क्लिक करेगा, ठीक है। तो वहाँ पे जैसे ही क्लिक करेगा तो यहाँ पे फिर से ऐसे कुछ आएगा। तो फीस का कुछ ब्रेकअप कुछ यहाँ पे शो किया जा रहा है कि क्या क्या चार्जेस वगैरह, कन्वीनियंस चार्जेस वगैरह यहाँ पे जीएसटी वगैरह लग रहा है, ठीक है। तो अभी मेरा कुल मिला के एक्चुअल फ़ी तो सेवन हंड्रेड था, तो यहाँ पे कुल मिला के ऑल टोटल यहाँ पे कितना चार्जेस जा रहा है मेरा seven hundred five point nine zero charges जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कंटिन्यू एंड पे पे क्लिक करेगा, फिर यहाँ क्यू आर कोड जो शो किया जाएगा और क्यू आर कोड में हम अपना गूगल पे ओपन करेगा, फिर स्कैन करेगा, फिर पे करेगा। पे करेगा तो यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल वाला आ जाएगा। पे करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, हिलाना नहीं है, इधर उधर कुछ नहीं करना है, छेड़खानी नहीं करना है। तो ये वाला आएगा, फिर ये जो ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा फर्स्ट जो होम पेज है वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी सब कुछ हो गया है। अभी आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे आप एप्लीकेशन फॉर्म को आप डाउनलोड कर सकते हो यहाँ से, और आप पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं। और आपका मनी रिसीव जो पेमेंट रिसीव है उसको आप डाउनलोड करके सेव करके रख सकता है पीडीएफ में, ठीक है। तो ये इतना सा हो गया। तो मैंने यहाँ पे masters of arts in tribal studies का मैंने किया है। उसके बाद फिर यहाँ पे हम और दूसरा कोर्सेज में हम अप्लाई करेगा बोलने से यहाँ पे हम फिर से जाएगा डिपार्टमेंट एंड कोर्सेज को सिलेक्ट करके फिर हम यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन पे हम जो क्लिक करके फिर आगे प्रोसीड करके जो भी डिपार्टमेंट में हमें अप्लाई करना है कर, करेगा। सेम आगे में जैसे हम सेम प्रोसेस किया था वैसे ही उसका भी सेम प्रोसेस रहेगा। वो कंप्लीट होने के बाद फिर हम और भी दूसरा डिपार्टमेंट में अप्लाई करेगा बोलने से वही सेम चीज़ को हम अप्लाई करेगा, सेम स्ट्रेटजी को अप्लाई करेगा। यहाँ से डिपार्टमेंट सेलेक्ट करेगा, फिर कोर्सेज सेलेक्ट करेगा, फिर अप्लाई नाउ पे क्लिक करके फिर हम अप्लाई करेगा। ऐसे करके हम कई सारा डिपार्टमेंट पे हम एक ही टाइम को क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो ऐसे करने के बाद इनकेस कुछ आपको इससे रिलेटेड कुछ जानकारी वगैरह चाहिए होने से या कुछ कन्फ्यूजन होने से इस वीडियो के नीचे में कमेंट कर सकता है। उसके बाद आप कोई भी डिपार्टमेंट में अप्लाई करने से पहले मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा हुआ है कि एलिजिबिलिटी पीजी प्रोग्रामिंग एंड उसका एलिजिबिलिटी का ऊपर एक मैंने सेपरेट से वीडियो बना के रखा हुआ है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, तो वो वीडियो को भी ज़रूर से एक बार दे दीजिए, क्योंकि आप कोई भी डिपार्टमेंट में अप्लाई करेगा फिर आप एलिजिबल नहीं है, ऐसे होने से आपका लॉस हो जाएगा और ऊपर से आपका रिफंडेबल भी नहीं होगा फीस जो पे कर चुका है, ठीक है। तो इसलिए एक बार वो वीडियो को देख लीजिए और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह वगैरह को देखो, उसके बाद अप्लाई करना है तो कर सकता है, ठीक है। और इनकेस कुछ कन्फ्यूजन है, कुछ है बोलने से ज़रूर से नीचे कमेंट कर देना। और इस वीडियो को बनाने में मुझे पूरा दिन लग गया क्योंकि इतना टेक्निकल इशूज़ था और इतना सर्वर डाउन हो रहा था, सर्वर स्लो हो रहा था वगैरह वगैरह होके इतना सारा मतलब टाइम कंज्यूमिंग किया है ये वीडियो बनाने में। तो आप ज़रूर से इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। और आप बिल्कुल लाइक भी नहीं करता है, लाइक करना आपका फिंगर टिप्स में ही है, बस आपको एक बार दबा देना है। सब्सक्राइब भी वही है, शेयर भी वही है, आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है और ना ही आप, आपसे कुछ जाने वाला है, ठीक है। तो फ्री ऑफ कॉस्ट से सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं कुछ क्वेरीज होने से या कन्फ्यूजन होने से।